Hello, great filmmakers and actors. This is Amit Singh. I'm an actor filmmaker. This is presented by Lemon Chillies Films Production in association with Bollywood का हल्ला। दोस्तों, आज बात कर रहा हूँ आपके बोलने के तरीके के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों। यदि आप एक्टर बनना चाह रहे हैं, चाह रहे हैं ना आप एक्टर बनना, आपको लगता है कि आप एक्टर बनना चाहते हैं, आपके दिमाग में ये फितूर घूमता रहता है कि आपको एक्टर बनना है, आपको बहुत बड़ा नाम कमाना है, तो आपको अपना बात करने का तरीका सुधारना होगा। आप में से बहुत सारे दोस्त होंगे जिसको सा, शा, श और ज, ज़, इन सब में बहुत प्रॉब्लम होती होगी। बोलते वक्त आपके ये सारे के सारे जो शब्द हैं, ये सब कुछ आपके बीच में आके रोड़ा पा देते होंगे, मतलब बंगड़ा करते होंगे दूसरे के साथ साथ। क्यों ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि हम लोग क्या है ना, उस पर फोकस नहीं करते, उस पर ध्यान नहीं देते, और वो चीज़ हमारी इतनी बड़ी हो जाती है कि अगर हम शायद उस वक्त ध्यान दे देते कि हाँ यार अब मुझे इस पर ध्यान देना चाहिए था, तो वो मेरे ख्याल से गलत होता ही नहीं। तो ये जो चीज़ें हैं दोस्तों, आपको जानना और समझना बेहद ज़रूरी है कि आपके जो शब्द हैं, क्योंकि जब आप ऑडिशन देने जाओगे और जब कास्टिंग डायरेक्टर का जब आप सामना करोगे ना, वो आपको आपकी बातों से समझ जाएगा कि आप किस लेवल के एक्टर हो और किस तरह के ऑडिशंस को आप आराम से कर सकते हो और किस कैरेक्टर के लिए आपका ऑडिशन लेना चाहिए। तो ये बात समझ लेना भी बेहद ज़रूरी है कि अगर आप एक्टर बनने जा रहे हैं तो आपको ये बेहद ज़रूरी है जानना कि आपका जो शब्द है, जो आपका डिक्शन है, जो आप डिक्शन बोल रहे हैं, वो आपका बहुत ही साफ और सुथरा होना चाहिए। जो इससे पहले मैंने डिक्शन बोला, सबसे पहला वाला जो डिक्शन बोला था वो गलत बोला, जिसमें डिक्शन हो गया, और दूसरा क्या बोला था, डिक्शन, जिसमें डिक्शन होता है। सा और शा का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी होता है। कभी-कभी हम लोगों से भी, कभी-कभी उन प्रोफेशनल एक्टर्स से भी गलतियां हो जाती हैं, फिर उसके बाद वो कट होता है, देन दोबारा से रीटेक होता है। खैर वो तो एक अलग बात है, लेकिन हमें अपने आप को फिर भी बहुत ही ज़्यादा ऐसा समझ लेना होगा कि दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि यदि आप एक्टर बनने जा रहे हैं तो आपकी जो शब्दावली है, जो आप बोल रहे हैं, जो सामने आप प्रेजेंट करने वाले हैं, वो एक एक शब्द आपका साफ सुथरा हो, ठहराव के साथ हो और बहुत ही बैलेंसिंग हो। ऐसा ना हो कि बहुत भाग रहे हो और बहुत ज़्यादा do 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 निकल गए, आपकी आवाज़ ही नहीं पता लगी सामने वाले को, तो ये भी बहुत गलत हो जाएगा। तो हर चीज़ का विशेष तौर पर ध्यान देना बेहद ज़रूरी है दोस्तों।
तो हमेशा इन चीज़ों को याद करने के लिए, समझने के लिए आपको हर रोज़ सुबह उठकर प्रैक्टिस करनी चाहिए, चाहे वो आप न्यूज़पेपर पढ़ें, चाहे आप कुछ भी पढ़ें, आप तेज़ तेज़ आवाज़ में बोलना शुरू कीजिए। जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो एक हेडलाइन ही हेडलाइन पढ़िए, भले ही आप सिर्फ हेडलाइन पढ़िए, लेकिन उसको तेज़ तेज़ आवाज़ में पढ़िए ताकि आपको आपकी आवाज़ सुनाई दे, आप अपनी कानों में वो आवाज़ सुन सकें जो आप बोल रहे हैं। क्या वो वाकई में सही है, उसको रिकॉर्ड करके देखें, उसको ऐसी जगह पर रिकॉर्ड करके देखें कि आप उसको बाद में सुन सकें कि आपने बोला कैसे था, क्या वो एक एक्टर की तरह मैच हो रहा है, जो एक्टर जिस तरह से बात करते हैं क्या उसकी तरह से मैच हो रहा है। ये जानना और समझना बेहद ज़रूरी है दोस्तों। और जिस दिन आप ये चीज़ें करना सीख जाओगे उस दिन आपको स्वयं पता लग जाएगा कि आप किस राह पर चल रहे हो। और जिस दिन ये पता लग गया तो आप एक्टर हो, आप एक्टर बन जाओगे। बहुत आसान होता है दोस्तों, लेकिन हम उसको बहुत मुश्किल बना देते हैं क्योंकि हम उस पर मेहनत नहीं करते, उस पर रियाज नहीं करते, उस पर काम नहीं करते, और बस इसी वजह से हमारा जो काम करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा डाउन हो जाता है। ओके गाइस, तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि हम किस चीज़ पर बात कर रहे हैं और आपको किस चीज़ पर काम करना है। समझ गए हैं तो इस चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों अगर आपको एक्टर बनना है तो। एक बार सब मिलकर बोल दीजिए, हे बॉलीवुड।